हालेलुया, खुदाओं खुदा का शुक्र करते हैं वीजियो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग भक्ती के बारे में सीख रहे हैं कि श्रीरिक बक्ती है, प्रानिक बक्ती है और आत्मिक बक्ती है और खुदाओं खुदा ने अपने लोगों को ये बेद दिया है जिस बेद को दुनिया नहीं जान तो ये खुदाओं खुदा का बड़ा फजल है कि हम लोगों पर ये बातें जाहर हुई हैं तो मेरे बात ये है कि अगर संसार इन बातों को नहीं जान सका तो फिर हम ये बातें कैसे जान सकते हैं जिन बातों को अगर संसार नहीं जान सका तो फिर हम ये बातें कैसे जाहर हुई मतलब जिस बेद को संसार ना जान पाया वो हम पर कैसे जाहर हुआ सफेरे अजी जो वचन इसका जवाब हमको खोल कर देता है पहला करंथियों का सथ दो अदियाए उसकी दस आयत में ऐसे लिखा है प्रंतु परमेश्वर ने उनको अपने आत्मा के द्वारा हम पर परगट किया है संसार पर ये बातें इसलिए परगट नहीं हुई क्योंकि संसार के पास परमेश्वर का आत्मा यानि के पुवित्र आत्मा होली स्पिर्ट नहीं है बिना पुवित्र आत्मा के बिना परमेश्वर के आत्मा के बिना होली स्पिर्ट के जो भेद परमेश्वर ने मसी ईश्यू में शुपा के रखे हैं वो भेद किसी भी कीमत पर किसी भी इनसान पर परगट नहीं हो सकते वो अपनी बुद्धी से बहुत कुछ जाने की कोशिश का सकता है और बुद्धी से काफी किसम के आडिये भी लगा सकता है प्रम्तु बाव्युद इसके वो फिर भी उस भेद को कभी नहीं जान पाएगा क्योंकि बचन में लिखा सारी लिखत प्रमेश्वर के आत्मा के द्वारा है बचन की सारी लिखत प्रमेश्वर के आत्मा के द्वारा लिखी गई है और जब प्रमेश्वर के आत्मा ने अपने डबियों के द्वारा उस बात को लिखाया है तो फिर हमारे सामने ये बात खुल कर आती है जिस आत्मा के द्वारा लिखाया गया जब वो आत्मा हमको मिल जाता है तो जिस आत्मा ने उसको लिखवाया है वो आत्मा अपनी सारी बातों के वेद को अच्छी तरह से जानता है तो इसलिए हम पर ये बाते जार हुई हैं जैसा करंथियों का खथ पहला करंथियों का खथ दो अधे उसकी दस आज में लिखा प्रंतो प्रमेश्वर ने उनको अपने आत्मा के द्वारा हम पर परगड़ किया है अपने आत्मा की बाते समझने के लिए उसने अपना ही आत्मा हमारे अंदर डाला है हलेलुया सो जैसा आगे पढ़ते हैं कि उनको अपने आत्मा के दोरा हम पर परगड़ किया है क्योंकि आत्मा सब बाते क्योंकि आत्मा सब बाते वर्म प्रमेशर की गूड बातें भी जांचता है हालेलुया क्योंकि वो उसका आत्मा है इसलिए वो प्रमेशर की गूड बातों को जानता है वो गूड बातें जिनको संसार जानने की कोशिश तो करता है प्रन्तु अभी तक जान नहीं पाया तो पहरे अजी जो ये खुदाओं खुदा का फजल है कि उसने हमको अपना आत्मा दिया तांके हम उन गूर उन गहरी बातों को जान सके जैसा हमने पेले पढ़ा था भक्ति का बेद गंathीर वो जो बहतील का बेद गंबीर है जो बहती भेद गहरा है वो बेद आत्मा के दो करणा हम परगट हुआ जब हमें आत्मा ना मिलता तो यह हम पर कभी फरगट नहीं हो तुर में कुछ लोग आत्मा में आजाते हैं भर्म में रहते हैं कि हम आत्मा के चलाए ही चल रहे हैं पॉनतु बुद्धी मी जब आजाते हैं तो बुद्धी द्वारा की बातें लोगों पर धार हुनी शुरू हो जाती है सो बते हमको बहुत ही क्लियर करके बताता है पहला करन्सियों का दो ग्यारा में मुनुष्यों में से कौन किसी मुनुष्य की बातें जानता है पहरे अजी जो मैं मेरे मन में जो कुछ है मैं जानता हूं मेरा सामने खड़ा हुआ आदमी मेरे मन की बातों को कभी नहीं जान सकत मेरे मान की बातें मैं जानता हूं उसी तरह पुवित्र आत्मा पाक रूख की बातें पुवित्र आत्मा पाक रूख ही जानता है सो जैसे मनुष्य दूसरे मनुष्य के मान की बातों को नहीं समझ सकता और दूसरी बात जैसे मनुष्य मनुष्य को समझता है यानि कि जो कुछ मनुश्य के साथ हम बाते करते हैं वो बाते समयता है वैसे ही जो आत्मिक लोग हैं आत्मा जब उनसे बाते करता है तो वो आत्मिक बातों को समयते हैं अब प्रानिक आत्मी शरीरिक आत्मी यदि आत्मा की बाते उसके साथ करेंगे भी तो उसकी समझ में न ज्याने नहीं है और आत्मिक इन्सान आत्मिक बातों पर और श्रीय को मनुश्य जो है वो श्रीय के बातों पर ज्यान करता है इसलिए बड़ी बड़ंबना होती है एक दूसरे की बात को समझने के लिए सो मनुश्य में से कौन किसी मनुश्य की बातें जानता है केवल मनुश्य की आत्मा केवल मनुश्य की आत्मा जो उसमें है वैसे ही परमेश्य की बातें परमेश्य की बातें भी कोई नहीं जानता केवल परमेश्य का आत्मा जैसे मेरा आत्मा मेरी बातें जानता है वैसे परम प्रमेश्र के आत्मा को पा लेते हैं वो प्रमेश्र की बातें जानने लगते हैं सो बारा आयत में लिखा है कुरंतिया दो बारा में प्रतु हमने संसार की आत्मा नहीं पाई हमें ये क्यों हम पर ये बाते जाहर हुई हैं क्योंकि हमारे पास संसार का आत्मा होता हमारी सोच संसारिक होता, एड़ी संसार का आत्म होता, तो संसार के आत्मा के दोबारा हम पवितर आत्मा की बातें कभी भी समझना पातें, तो प्रमे श्री यह जानता हैं उन बातों को वो जान सके जो प्रमेशर की और से है प्रंतु हम ने संसार की आत्मा नहीं प्रंतु वे आत्मा पाया है जो प्रमेशर की और से है कि हम उन बातों को जाने जो प्रमेशर ने हमें दी हैं अगर प्रमेशों ने जो बाते हमें दी हैं अगर प्रमेशों अपना आत्मा ना देता बेशक बाते देता लेकर आत्मा ना देता तब भी शायद हम इन बातों को ना जान पाते इसलिए प्रमेशों अगाम ग्यान में जानता है ये लोग मेरे आत्मा की बाते मेरे आत्मा के बिना न साल लिखा है कि सारी बातें जो है सारा जो बतन है सारी जो लिखते हैं वो उसी के आत्मा के द्वारा लिखाई गी इसलिए मसीह लोगों के लिए फिर वो भेद भेद नहीं रहता तेरा आयत में लिखा है जिनको हम मनुश्यों के ग्यान की सिखाई हुई बातों में नहीं पर तो आत्मा की सिखाई हुए बातें वही समय सकता है जो आत्मा में है आत्मिक बातें आत्मिक बातों से मिला मिला कर सुनाते हैं अब प्यारे अजीदर ये बात याद रखना यदि हमें आत्मा मिला है तो सामने वाले को भी आत्मा मिला है जब दोनों आत्मिक जन बात करेंगे मेरे अंदर प्रमेशन का आत्मा सामने वाले के अंदर प्रमेशन के आत्मा के साथ जब बात करेगा तो वो एक दम उसको समझ पाएगा दूसरी बात मैंने आत्मा पाया है सामने वाले ने आत्मा नहीं पाया मैं जब उसके साथ आत्मिक बातें करूँगा तो आत्मिक बातों के साथ आत्मिक बातें मिला मिला करूँगा जब मेरी कोई उधारन कोई example भी मैं दूँगा वो भी यही सिद्ध करेगी कि वो आत्मिक तोर पर आत्मिक भेद को परकड़ करे आज हम कभी कभी बातें आत्मिक करते हैं वचन भी आत्मा से लिखा हुआ ले लेते हैं प्रंतु उसमें जो बाते मिलाते हैं वो संसारिक बाते मिला देते हैं तो वचन में लिखा है एक पूरी पराथ के वीच में जो आटा है उसमें थोड़ा सा खमीर चला जाए तो वो सारी परात के आटे को खमीरा कर देगा सो प्यारे अजी जो उसी तरह बेशक हम आत्मा में चलते हैं प्रंतु यदि हम आत्मा की बातों में शरीर की बातें संसार की बातें मिलाना शुरू करेंगे तो वो आत्मा की बातें जो है उनमें जब श्रीर की बातें मिल जाएंगी कभी भी हम उस भेद को नहीं जान पाएंगे कभी भी हम खुदा की इच्छा को नहीं पहचान पाएंगे और जिनको बताएंगे वो भी कभी खुदा की वेद को नहीं जान आ िए अलगा इसीरा उल्जन में विए व्लिए उजन बहुत है वह से बाइबल से बताता है यंजे आप विपुष्स विच्थ्थ बचन से बताता है इसमें कोई दो राइ है लेकिन आपने च्ट करना क्यों प्रमेश्वक ने आपको आत्मा दिया है ताके आप सब आतमिक sulphur दक्रद़ा कि क्रेखा देवा करते हैं और आत्मा की बाते बताते हैं आपको भी आत्मा मिला है आपने प्रमेश्वकован के द्वारा जाज करनी है जیसे हमने पढया कि आत्मा गूर बातों की जार्ज कर लेता है आपका फर्ज बनता है आप उन गूर बातों की जार्ज करें कौन सा आदमी बाइबल को पगड़ कर तो खड़ा है कौन सा आदमी बाइबल के वचन में सब पढ़ रहा है लेकिन जब वो उसको पेश करने की कोशिश कर रहा है कही कहीं वो आत्मा की बातों में श्रीरिक बाते मिला मिला कर तो नहीं बता रहा कहीं वो वच्छन में मिलावट तो नहीं कर रहा कहीं वो आपको गुम्रा तो नहीं कर रहा कहीं आपको संसार की तरफ तो नहीं ले जा रहा यह काम आपका है आपने परखना है आप यदि नहीं प करनी है मैं तो कहूंगा मैं ठीक हूं मैं तो कहूंगा मैं आत्मिक हूं मैं तो कहूंगा जो मैं कहता हूं वो ठीक है आपने जाचना है मैं जो कह रहा हूं वो ठीक है के नहीं है आपने परक करनी है आपको आत्मा दिया आपने चेक करना है यदि आपको लगे कि वचन के काम करके गए हैं सो किसी का दोश नहीं निकाल सकते हैं करको कहीं को गरबड होती है तो आप फिर पास्ट्रों का दोश नहीं निकाल सकते क्योंकि खुदावंद जब भी को बात करते हैं उस बात की पूरी शान भी करने है। जड़े अजी जो इंटरनेट को यूज करना गलत बात नहीं है। लेकिन इंटरनेट की कॉपी करना गलत बात है। इंटरनेट से उठा उठा कर उसी तरह वचनों को पेश कर देना गलत बात है। आप इंटरनेट पे जाकर अभशिक्तों के वचनों को सुन सकते हैं, उनकी किताबों को जो उन्होंने डाउनलोड की हैं, उनको पढ़ सकते हैं, लेकिन उनको पढ़ते और सुनते वक्त आपने देखना है, वो बातें जो कह रहे हैं, वो वचन के अनुसार है के नहीं, फिर जो उस वक्त उनको गया दिया गया था, जो पाकरू की उस वक्त मन्चा थी, उनको सुनाया गया, और उन पर जाहर हुआ उनने मुझे वह अजो आज लोगों के लिए जरूरी है। कर करते हैं जा इंट्रनेट पर जाकर लोगों की प्रोडाम सुनते हैं वह गलत नहीं है लेकिन याद रखना आप करोगे पेश करें वह गलत है कि वह गलत था और वह गलत ही रहेगा क्यूंकि प्रमेशुर हमेशां ताजा मनना देता है आपके उपर जो आप जाहर की है आपने आगे वो पेश करने हैं सुनी सुनाई बातों को आगे पेश करोंगे परमेशन आप से कभी खुश नहीं होगा तो याद रखेंगे कैसा लिखा है बचल में जिनकों हम अनुख्यों के ज्यान की सिखाई हुई बातों में प्रंतु आत्मा की सिखाई करना है आत्मिक बात के साथ शरीरिक बात मिलाते हैं तो फिर हम लोग दोगले हैं गुन गुने हैं परमेशन दोगलों को गुन गुने लोगों को पसाद नहीं करता जहां तो पूरे के पूरे आत्मिक बन जाओ या पूरे के पूरे शरीरिक हो जाओ दोनों में से एक चुन उसका भेद जब खोलना है उसको बिलकुल उसके साथ मिलाकर खोलना है आज जैसे कह देते हैं पहले तुम उसकी बाशाथ को डूड़ो तो फिर यह सारी चीजे तुमको मिल जाएंगी कौन सी चीजे मिलनी है यह बताना है मिला मिलाकर बताना है मांगो तो तुम्हें मिलेगा पर तुमने क्या मांगना है काइनात का मालिक है पूरी युनिवर्सल का मालिक है तुम क्या मांग रहे हो खुदा के बेटे होकर क्या मांग रहे हो एक कार मांग रहे हो है लिक अपर मांग रहे हो क्या तुम संसारिक हो जो यह संसारिक चीजे मांग रहे हो मांगो तो तुम्ह मिलेगा तुम्हे पाक रूम मिलेगा जब पाग रूम मिलेगा उस पाक रूम से जो मांगोगे वो खुदा तीच्छा के अनसार होना कहीं यह लिखा है उपर की चीजों की और मन लगाओ स्वर्ड की चीजों की तरफ चेट लगाओ सो जिसने फिर मांगना है आत्मिक होकर जब आत्मिक तरीके से मागना है तो आत्मिक बाते आत्मिक उंती और आत्मिक तरक्य की बातों को मागना है मेरी मुक्ति कैसे होगी इन बातों को मागना है मैं कहीं मुक्ति के रा से भटक तो ने गया इसकी जाज करनी है मैं मुक्ति के रा पर सही तरीके से चल रहा हूं, इसके लिए अगवाई माँई माँगनी है, मैं चल पा रहा हूं और मैं अभी जिन बातों पर जया नहीं पा सका उन पर मैंने कैसे जया पानी है, इन बातों को माँगना है, خدا से मांगना है, कुछा औंखुदा मैं जूड़ बोता था मैंने वो छोड़ दिये लगिन कि चुगली करने की आदत अभी मेरी गई नहीं है खुदा हुदा इस चुगली करने की आदत पर जय पॉने के लिए मुझ strengthen कर जय हम को पानी है फचल खुदा करेगा हम कभी-कभी खुदा को तो पर मैं कहा करता है तो पहरे अजी जो याद रखो काम खतरनाक है खुदा पर डालकर आप लोग खुदा को बेव पूफ बनाने की कोशिश कभी नहीं कर सकते कभी भी नहीं बहुत खतरनाक होगा खुदा को फट्टों में नहीं उड़ाया जाता खुदा पर इस्तमाल नहीं किया जाता मागने का पता हुए आत्मिक बाते हैं आत्मिक बातों के संग मिला मिला कर आत्मिक भगती करनी है तो आत्मिक तरीके से कानी होगी सचाई की बगती करनी है तो सचाई के तरीके से कानी होगी आत्मिक भगती में आत्मिक बातों को मिलाओगे तो आत्मिक बगती जानी जाएग कि सचाइभी की बrolleफोन के बतार हो तो सचाइभी की बगती मानी जए और घूलेकर आओगे तो फिर कैसे चाहता हूं कि मैं सत्य को जान गाया हूँ क्योंकि तो कुई असमसे ने कहा जो सत्य को जानेगा शाच से अजाद करेगा अजाद तो उसी को करेगा जो सत्य को गया है प्रेद लॉड हाले लुए तो बाफी चाहता पीछ मेंanga को कॉल आगी ती जिसकी वजे से हमको करणा अब हो ने पहुंचे के और योतमिक में हम लोग श्रीलिक बातां को नहीं मिला सकते क्योंकि वचन इसकी इजाज़ों के साथ हम लोगोग्य कर नीं करने हैं आफ्लेक बाते ही का ने ollut मिलेगा तो हमने आत्मा को पाकर आत्मा की बातें ही मांगनी है कि आत्मा की मेरे लिए मंच्छा क्या है आत्मा मुझे दिया प्यूं गया है मुझे खुदाओं खुदा ने अपने प्रिये पुतर मसी यसु की महमा में बुलाया क्यूं है यदि तो मुझको इस संसार में ही उसने रखना था तो इस संसार में मुझको खुश रखना था इस संसार में मुझको सबकुश महया करना था तो फिर प्रभू roast authent के आने Ấनी की जरूरत नहीं थी क्युक्विविक हम देखें ओडनेज़्म के लोगों को प्रानेनिमattered लोगों को तो आशिशें बरकते आज जो मसी यिशू के नाम में लोग पाने की कोशिश करते हैं उस वक्त तो उनके पास इतनी इतनी आशिशें बरकते थी बिना मसी यिशू के बदन में आयो हुए उनके पास सब आशिशें बरकते थी और वो सब कुछ उनके साथ जिसमानी तार प्रभु यह बता सके के यदि मैंने उनके साथ जिसमानी तॉर पर वह सारे वाइदे पूरे की ए रोहानी तॉर जगे तैयार करूं तांके यहां मैं हूँ वहां तुम रह सको तो प्रभू तो हमारे लिए जगे तैयार करने गया है और हमको इस बात की कोई कदर ही नहीं है कि वह हमारे लिए जगे तैयार करने के लिए गया है इसलिए गया कि वह हमको लेने आए और ले जाए और यदि हम इसी संसार के साथ जुडे रहें तो फिर उसके जगा तियार करने का हमारे लिए क्या फाइदा है वो हमारे लिए जगे इसी लिए तियार करा है क्योंकि नया जनम जिन्नों ने पाया है जिन्होंने प्रमेश्वर के गर में जनम लिया है अब उनका इस जमीन के साथ इस दर्ती के साथ जो रिस्ता था ना उसको पहचाने से पहले वो गया अब तो इस नए जनमें हुए इंसान ने ऊपर की बातों की खोज करनी कहां कि यहां येसु मसीब पिता के दाइने हाथ विराजमान है जो एक शक्सियत हमारे लिए गई है जगे तयार करने के लिए और हम हैं कि अपने लिए यही पर जगे तयार करने को बैठे हैं और हम कहते हैं नहीं वहां का तो हमको पता नहीं यहां जो तुने देना है वही तो हमको दे दे तो यह आत्मिक बगती करने वालों का नजरिया नहीं होना चाहिए यह तो जिसम की बक्ती करते हैं लोग उन का ये सिस्टम हैं हमारा ये सिस्टम नहीं है तो पहरे अजे जोड़ मैंने इस तस्वीर पर आप लोगों को खोल कर बताया था कि पाप के लिए मरना है ये चारगों तस्वीरे आपको दिख रहे होगी एक, दो, तीन, चार इसने पाप के लिए, शरीर के लिए, संसार के लिए, शेतान के लिए मारना है इस पर हम लोग खूल का सीख चुके हैं फिर मैंने बताया था तर्वार चलेगी जो खुदा का वचन है जैसे इबरानियों का ख़त चार बारा में लिखा हुआ है इसको सिर्फ जीने के लिए जो जरूरी है बस उसी को इसने प्रभू से लेकर उसकी शुक्र बजारी करनी है उससे ज़्यादा इसने नहीं मांगना है और यदि इसको किसी चीज़ की जरूरत है तो इसको यह ध्यान रखना है मेरा सिर्जन हार प्रमेशर जिसने मुझे अपने घर में जर्म लेने का मौका दिया वो मेरे जानने से पहले जानता है मुझे किस चीज़ की जरूरत है जब वो मेरे जानने से मांगने से पहले जानता है कि मुझे किस चीज़ की जरूरत है तो क्या मैं मांग कर उसे शर्मिन्दा नहीं कर रहा? क्या मैं उस पर शक नहीं कर रहा? क्या मैं जिस चिंता को करने से उसने मना किया नहीं कर रहा? तो मुझे क्या करना है जब उसने मेरे साथ वाजा किया मैं तेरे मांगने से पहले जानता हूँ तो अब आत्मा और स्टाई की भक्ती में मुझे ध्यान रखना है मेरा बनाने वाला मुझे जन्म दिलाने वाला मुझसे बेहतर जानता है मुझे किस चीज कीज जरूरत है हमारे गार में नए बच्चे ने जनम लिया है मेरी बेटी को खुदा खुदा ने आशश दी बेटे की और हम देखते हैं उसकी कैसे परविश हो रही है समय सिर उसको हर चीज मिलती है समय सिर उसको दूद मिलता है कब कब किस किस चीज़ की जूरत है उसको समय समय पर मां होने के लाते वो लाला कर देती है क्यों बच्चे या बच्चा मांग नहीं रहा मां को पता है जिसने जनम दिया है उसी तरह हमारे सिर्जनहार प्रमेशर को पता है जिसने हमको जनम दिया है वो हमारी हर बात को पूरा करने की कुद्रत और जूरत रखता है तो पहरे जी जो सब वस्तों का इंकार करने का मतलब ये है अब संसार की जिन वस्तों के लिए मैं मरता था जिन वस्तों के लिए मैं घुना तरता था जिन वस्तों के लिए मैं जूट बोलता था फ्रेव करता था दूसरों को नीचा समय पर मेरा पिटा मुझे देने की कुद्रत रकता है अब इन वस्तोम में को पाने के लिए मुझे को कोई एक्स्ट्रा यतन करने की जरूरत नए मेरा बनाने वाला सिर्ध जिनहार प्रमेशर कानाथ का मालिक मुझे हर चीज समय पर देगा जब मुझे मेरे वस्तर फटेंगे वो मेरे वस्तर फटने से पहले मेरे लिए इंतजाम करके रखेगा जब मुझे को रोटी की जरूरत होगी और मेरे पास जो है वो जब खत्म होने पर होगी उसे पहले उसको महया करने की सारा सिस्टम जो है वो पुद्रत उसके पास है और रड़ी इंतजाम करके रखेगा तो मुझे को इतना यकीन होना चाहिए कि यदि वो 40 साल पूरे समय पर इसराइल को खाना दे सकता है तो मुझे भी बुखा मरने नहीं देगा इसलिए मुझे इन चीजों की चिंता नहीं करने मुझे इनकी परवार नहीं करने मुझे सिर्फ और सिर्फ एक ही बात की फिकर होनी चाहिए मेरे पिता ने जिस मकस्द के लिए मुझे अपने घर में जनम लेने का मौका दिया है क्या मैं उस मकस्द के मताबिक चल रहा हूँ क्या मैं उस मकस्द के मताबिक जिन्दगी जी रहा हूँ क्या मैं कहीं ऐसा तो नहीं कि सिर्फ दुनिया में अपने आपको ग्यानवान थाबत करने के लिए ये सब कुछ कर रहा हूं जा सच मुछ मेरे अंदर ये पीड़ा है कि जो सचाई मुझे को पता चली है वो सब को पता चल जए जो उसने डेढ़ मुझे पर खोले हैं वो सब पर ख Whew पर खुल जाएं पहरे अजी जो हम इन्सानों को बेवकूफ पक्री तर्प बना सकते हैं कोई डॉड़ा नहीं है लेकिन खुदा को बेवकूफ नहीं बनाया जा सकता ये बात द्यान रखना, हम लोगों के सामने डौंगी हो सकते हैं, लोगों के सामने फ्रेभी हो सकते हैं, लोगों को हम गुमरा कर सकते हैं, लोगों के सामने हम दर्मी परकट हो सकते हैं, लेकिन मेरा एक बनाने वाला, मु मुझे एक बात याद रखने चाहिए यदि मैं आत्मा और सचाय की भक्ती में पहुंच गया हूँ तो जब मैं अपने बनाने वाले को दोखा नहीं दे सकता तो उससे जो पैदा हुए हैं जो उसके गर के फरजद हैं फिर मैं उन्हें भी दोखा नहीं दे सकता तो हमें कलीसिया में उसी तरह चलना है कलीसिया को अपना परिवार मान कर चलना है कलीसिया को अपने गर के सदस्य मान कर चलना है क्लीसिया को अपने बदन का अंग मान कर चलना है क्योंकि हम सब मसी यसु की दे के अंग हैं एक अंग दूसरे अंग से नफरत नहीं कर सकता एक दूसरे के लिए फिकर करेगा एक अंग जदी दूसरा अंग गुमराल हो रहा है उसे सही रास्ते पर लाने की कोशिश करेगा उसे समझाने की कोशिश करेगा उसके लिए प्रातना करेगा तांकि वो किसी ना किसी रिती से बच जाए लेकिं यदि किसी में ऐसी पीडा होती है जब वो इनकामों को अंजान देने की कोशिश करता है सामने वाले जो गमंडी हैं वो मानने के लिए तैयार ने होते बावजिद इसके फिर भी हमें उनको बताना है मान लेंगे तो भी ठीक है ना माने तो भी कोई बात नहीं कम से कम मैंने तो अपने फर्ज को पूरा किया है क्योंकि घमंडी की सबसे पहली निशानी ये होती है कि वो किसे की सुनता नहीं बेशक वो सुनता नहीं है लेकिं आप वो बात उसके सामने रखदो इसलिए क्योंकि आपको पता है कि उसने परमेश्र के गर encown में जनम लिया है, बेशक वो उनमरा हो गया हो, फिर भी हमको उसको लाने की कोशिश करनी है, अगर वो परमेश्र के इंतजाम में होगा, हमारी Kोशिशों के बाद, परमेश्र K Mafaa करेगा, उसको ले आएगा, अगर इंतजाम में नहीं होगा, तो नहीं आएगा बाफ जिसके कि वो इंतजाम में है कि नहीं है मैं कोशिश करनी शोड़ दूँ तो फिर मैं गुनेगार ठाहरूँगा तो पहरे अजी जो सब बस्तों का इंकार करना है लुका की अंजीर 14 अजय उसकी 20 से लेकि 33 वर्स तक अपने आपका इंकार करना है लुका की अंजीर 9 अजय उसकी 23 वर्स तर्वार चलेगी खुदा का वचन 4 अजय उसकी 12 वर्स इबरानियो चेले के ये काम है जो कहता है ना कि मैं यसमसी का शगिर्ग हूँ मैं यसमसी का चेला हूँ गीत गाते थे ना हम यसमसी के चेले हैं दुनिया में धूम मचा देंगे तो धूम इसने मचानी है ना तो फिर ये काम इसने दिखाने है ये धूम नहीं मचाएगा जब ये काम करेगा ना इसके ये काम दुनिया में धूम मचाएंगे जब ये सब वस्तों का इनकार जिन वस्तों को पाने के लिए ये किसी भी हद तक गिर सकता था जब उन वस्तों से इसकी महबत हट जाएगी वो काम दुनिया में धूम मचाएगा इसके कहने मातर से जा गाने मातर से धूम मचने वाली नहीं है बहुत संजीदगी से और बड़ी ही बरीकी से हमको चलना है परे अजी जो त्यागना और सलीब उठाना है के लिए कि ये काम है त्यागना और सलीब उठाना मती की अंजील दस अजय उसकी से लेकर 49 आयता का मस्कुबा को भी पढ़ सकते हैं सुखरे अजी जो आज लोग सलीब गले में डालेते हैं बड़ी बड़ी सलीबे हैं याद रखना वो जो डाली हुई न वो येस्व मसी की सलीब है और यसमसी की सलीब यसमसी ने उठाई थी हमको यसमसी ने अपनी सलीब उठाने के नहीं नहीं बोला कि हम यसमसी की सलीब उठाएं हमें अपनी सलीब उठानी जैसे उसने अपनी सलीब उठाई है वैसे ही हम जो मसी में हमें हर रोज हर रोज अपनी सलीब उठानी है हर रोज हमें मरना है जैसे हर रोज अंच अंच करके मरते जाएंगे वैसे ही हर रोज उसकी सूरत पर बनते जाएंगे एक तो हम भप्तिस्मा की सूरत में प्राने मिनुश्य को दफन कर आये है दूसरा अंच अंच माने का मतलब ये है इस नए मिनुश्य में जो पराना मिनुश्य दोबारा एंटरी करना चाहता है उसकी किसी भी बात को एंटर नहीं होने देना जैसे ये उस खुदा का दास संटर पलूस कहता है मैं अपने श्रीर को मारता पीटता और अपने वश में रखता हूँ उसी तरह इसने ये काम करना है इसने हर रोज अपने अंदर उठने वाली जिसम की हर खवाईश को मारते और पीटते जाना है तांके वो इसकी दोड में किसी भी तरह की बाता ना डा सके तांकि जिस मकसद के लिए खुदा ने बनाया बनाया है इसको उस मकसद को ये पूरा कर सके तो त्याग ना है तो याद रखे शगिर्द हैं तो त्याग बहुत जरूरी है हम तो कई बार अपने हगों के लिए लड़ पड़ते हैं दूसरे को मारने तक भी कई बार पहुँचे जाते हैं अक्सर ऐसा हमारे साथ हो जाता है लेकिन याद रखें यदि बीते समय में हुआ है और यदि आपको उसका पश्चा ताप है तो खुदा आपको माफ करने के लिए तयार है परन्तु यदि दोहराएंगे तो फिर लिखा है माफ करो ताके माफ किये जाओ परन्तु यदि माफ नहीं करते तो फिर माफ किये भी नहीं जाओगे तो त्याग करना है हर चीज का त्याग करना है हर चीज का यहां तक कि अपने आपका भी त्याग करना है इस हद तक जो चलेगा उसे कहते हैं यह सुमसी का चेला उसके यह काम मचाएंगे दुनिया में दूम उसके काम बताएंगे जोर जोर से गला फार फार के पचार करना चेले का काम नहीं है सिर्फ अपने आपको दुनिया के सामने पेश करना जिर्फ श्केद का काम नहीं है बलके वो काम करे और उसके काम चीख चीख कर गवाही दे कि ये यसमसी का शग्रद है ये है यसमसी का चेला तरहे अजी जो मुसाफरी का जीवन है जैसा मैंने ये भी बता चुका हूँ मुसाफरी के जीवन में हम इस जहां को अपना नहीं समझ सकते हमारा मुक्तिदाता परमेशर प्रभु यसमसी हमारे लिए जगे तैयार करने गया आज से दो हुआ साल पहले हमें वहाँ पर जाना है ये हमारा घर नहीं है ये संसार हमारा संसार नहीं है हमारे लिए एक संसार तयार किया जा रहा है जिसमें हमने अनंतकाल तक अपने परमेशर के संग परमेशर जैसे बन कर रहना है हालेलोया परदेशी और मुसाफर मुसाफरी का जीवन पहला करन्तियों साथ अदय उसकी 29 से लेकर 35 वर्स तक और परदेशी और मुसाफर परदेशी भी और मुसाफर भी ये जीवन जीना है उसने पहला पतरस दो अदय उसकी 11 आयत जैसे हम इदर अमेरिका में आये हुए हैं यहां पर हम परदेशी की जीवन हमारे अंदर लाज सा रहती हैं हम अपने देश में जाएं कभी कभी हम फैंसला भी कर लेते हैं कुछ करके थोड़ी सेटिंग करके चले जाएंगे फिर कुछ ऐसी कंडिशने मजाती हैं जाना भी कई बार मुश्किल हो जाता है लेकिन वो जो आपके अंदर एक टीस सी सारा जिन्दगी में बनी रहती है मुझे अपने देश में चले जाना चाहिए बेशक जाएं जाना जाएं लेकिन आपके अंदर वो भावना रहती है उसी तरह याद रखना हमारे अंदर ये भावना रहनी चाहिए मैंने अपने उस देश में जाना है जिस देश का मैं वासी हू जिस देश के लिए खुदाओं खुदा ने मुझे बलाया है यहां पर मैं पर्देसी हूँ और मसाफिर हूँ मसाफिर अपने पास इतना ही समान रखता है जितना उसके लिए ईजी हो मसाफिर सारा घर उठाकर निस निकल दा जरूरत का समान उसी तरह इस शिगिर्द के जीवन में इसको जब जीना है इसकी जरूरत का समान इसे मिलता रहे बस इतना ही काफी है और जरूरत सिर्फ जिन्दगी का गुजारा करने के लिए आश्क पसंदी करने के लिए नहीं मेरी जरूरत तो जहाज भी है जी एर प्लेन मेरी जरूरत है मेरी तो शिप जरूरत है मेरी तो सैवं स्टार होटल जरूरत है मेरा तो एक आली शान गर जरूरत है परदेशी ऐसा नहीं होता जी जो ना मुसाफर ही ऐसा होता है मुसाफर तो मुसाफर सफर के लिए थोड़ा सा समान बादता है और चलता रहता है पर देशी के मन में अपने देश को लोट जाने की एक टसक होती है वो हमारे बीतर रहनी चाहिए तो पहरे अजी जो मैं चाहूंगा आज इतना है काफी है कल हम लोग फिर इस पर विचार करेंगे खुदा तब तके लिए आप सब के साथ हो दौाओं में आप बने रहें खुदा आपको बहुत बहुत आशिश दे आईए प्रात्म जाते हैं पहरे ख़आ खुदा तेरे दनिवाद करते हैं तेरे बचन का दीज बोया गया आने वारे समय में सौह न मापन लाए ख़दावन तीरे लोगों पर तेरे बड़े रह्म को मांगते हैं ख़दावन जितने भी लोगों ने प्रात्म करने को कहा सब को तेरे तक्त के आगे लेकर आते हैं एक एक जिंदगी के लिए तेरे बड़े फजल को माँग लेते हैं हमारी प्रात्रा को सुन ले मसी यस्थू के लाओ आमे खुदा आप सब के साथ हो खुदा आपको बर्का दे जैसा कि आप लोग जानते हैं, कि हमने उत्पती की खिताब, जैंसस, इसका शेह दैसकी चार आयत को श्रू किया हुआ है दानव कौन हैं, शुरवीर कौन हैं, परमेशिवर के पुत्र कौन हैं, आदम की बेटियां कौन हैं और कल हमने सीखा था कि क्या दूट शादियां कर सकते हैं क्या उनके पास ये इस्तियार है या उनके पास वो बदन है कि वो शादी कर सके क्या वो नर्द हैं या नारी हैं कैसा करके प्रमेशन बनाया कल हम लोगे उसके विस्तार से सीखा था और आज हम दानव के बारे में टाइम साधे-9 बज़े और इंडियन टाइम राज सुबे सात बज़े तो अंडिया में सबे सात बज़े होंगे और वहां पर एक जुलाई और यहां पर राफ dus Pros भुझा आइक होँगे और यहांपर 3060 होगी सुफ़दा आपके स हो शुब आप सबको बर्कदे सब को मेरी उसे जाइ